नमस्कार दोस्तों, फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Axis small cap mutual fund के बारे में, जिसका डिटेल्ड रिव्यू करेंगे हम इस वीडियो में। उसके rolling returns जानेंगे, last five year and since inception उसके रिटर्न्स जानेंगे हम, किन किन कंपनीज में होल्डिंग रख रहा है, किन किन सेक्टर में एलोकेशन कर रहा है, कौन उस mutual fund को मैनेज करके चल रहे हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में जानेंगे। फ्रेंड्स आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, बीच में वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरविंद दांगी, स्वागत करता हूं आपका एक और शानदार वीडियो में। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड अक्षरों में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा mutual fund है Axis small cap mutual fund. इसकी कैटेगरी स्मॉल कैप है, यानी ये अपना मेजर एक्सपोजर है जो इन्वेस्टमेंट का, वो टॉप 250 कंपनीज के अलावा जो कंपनीज होती है उनमें रखता है। स्टार्ट डेट की बात करें तो 29 नवंबर 2013 से स्टार्ट हुआ था, यानी काफ़ी पुराना फंड हो चुका है। एयूएम इसका 6785 करोड़ है, जो कि काफ़ी कम है और इस mutual fund के पास अभी काफ़ी स्कोप है ग्रो होने का। एक्सपेंस रेशियो इसका 0.39% जो कि काफ़ी रीजनेबल है। मिनिमम एसआईपी यहाँ पे 500 से स्टार्ट कर सकते हैं। लमसम मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो 5000 से यहाँ पे ये भी स्टार्ट कर सकते हैं। एग्जिट लोड यहाँ पे 10% यूनिट से ज़्यादा यदि आप वन ईयर से पहले विड्रॉ करते हैं तो 1% चार्ज होगा, वन ईयर के बाद कोई एग्जिट लोड चार्ज नहीं होगा। एलोकेशन बाय मार्केट कैप देखें तो लार्ज कैप कंपनीज में ये 2% इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मिड कैप कंपनीज में ये 40.76% invest करके चल रहे हैं एंड स्मॉल कैप कंपनीज में ये 46.40% invest करके चल रहे हैं। बेंचमार्क इसका निफ्टी स्मॉल कैप 100 TRI है। फंड मैनेजर्स यहाँ पे अनुपम तिवारी जी हैं अक्टूबर 2016 से एंड हितेश दास जी ने दिसंबर 2020 से इस फंड को ज्वाइन किया है। रेटिंग इसकी काफ़ी अच्छी है, सबसे बेस्ट है, 5 स्टार। ट्रेलिंग रिटर्न्स देखें तो वन ईयर में इसने 79.62% परफॉर्म किया है, थ्री ईयर में 27.51% परफॉर्म किया है, फाइव ईयर में 21.81% के रिटर्न्स इसने बना के दिए एंड सिंस इंसेप्शन यानी 2013 से इसने 26.57% के रिटर्न बना के दिए हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फ्रेंड्स sector allocation देखें तो ये mutual fund अपना सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कर रहा है 21.30%, टेक्नोलॉजी में 14.26% invest करके चल रहा है, एफएमसीजी में 11.26%, केमिकल्स में 10.27%, फाइनेंशियल सेक्टर में ये 8.74% invest करके चल रहा है, हेल्थ केयर में 7.03%, मेटल में 5.14%, सर्विसेज में 4.09% एंड अदर सेक्टर में 17.91% इन्वेस्टमेंट करके चल रहा है। टॉप टेन होल्डिंग की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा अपना होल्डिंग गैलेक्सी सर्फेक्टेंट्स में कर रहा है 5.41 परसेंट, टाटा एलेक्सिन में 4.78 परसेंट, जे के लक्ष्मी सीमेंट में 4.36 परसेंट, सी सी एल प्रोडक्ट्स में 4.23 परसेंट, नारायणा हृदया लिमिटेड में 3.42 परसेंट, ब्रिगेड एंटरप्राइजेज में 3.37 परसेंट, कोफोज लिमिटेड में 3.23 परसेंट, फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ में 3.16 परसेंट, पी एन सी इंफ्राटेक में 2.79 परसेंट एंड बिरला सॉफ्ट में 2.66 परसेंट इन्वेस्ट करके चल रहा है। तो ये रही इसकी टॉप टेन होल्डिंग। अब नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं रिस्क एंड वॉलेटिलिटी। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे standard deviation, Sharpe ratio, beta and alpha. सबसे पहले बात करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन की। जितना कम होता उतना अच्छा माना जाता है। यहाँ पे इसका स्टैंडर्ड डेविएशन 24.30 है, वहीं कैटेगरी का एवरेज 28.34 है, यानी इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कैटेगरी के एवरेज की बजाय काफ़ी बेटर है। शार्प रेशियो जितना ज़्यादा होता है उतना अच्छा माना जाता है। यहाँ पे शार्प रेशियो 0.98 है, वहीं कैटेगरी का एवरेज 0.65 है। बीटा जितना कम होता है उतना अच्छा माना जाता है। यहाँ पे बीटा 0.73 है, वहीं कैटेगरी का एवरेज 0.87 है। अल्फा जितना ज़्यादा होता है उतना अच्छा माना जाता है। अल्फा इसका 13.60 है, वहीं कैटेगरी का एवरेज 6.23 है। अल्फा ये बताता है कि इस mutual fund ने अपने बेंचमार्क को कितना ज़्यादा बीट किया है, अपने बेंचमार्क के कंपैरिजन में कितने अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं। तो फ्रेंड्स, इस mutual fund ने अपने बेंचमार्क को 13.60 परसेंट से बीट किया है। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इसका रिटर्न्स देने के मामले में। नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं इसके रोलिंग रिटर्न्स। लास्ट ईयर में इसने किस टाइप से अपने रोलिंग रिटर्न्स दिए हैं। फ्रेंड्स, इस mutual fund के थ्री ईयर के रोलिंग रिटर्न्स की बात करें तो इस mutual fund ने नेगेटिव रिटर्न्स अपने सिर्फ 0.35 परसेंट टाइम्स दिए हैं। बहुत कम बार इसने नेगेटिव रिटर्न दिए हैं और 0 से 8 परसेंट रिटर्न्स इस mutual fund ने 19.01 परसेंट टाइम्स दिए हैं एंड 8 से 12 परसेंट रिटर्न्स इस mutual fund ने 24.65 परसेंट टाइम्स दिए हैं और 12 से 15 परसेंट रिटर्न्स इस mutual fund ने 11.27 परसेंट टाइम्स दिए हैं। वहीं 15 से 20 परसेंट रिटर्न्स इस mutual fund ने सबसे ज़्यादा 26.76 परसेंट टाइम्स दिए हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा बार इसने 15 से 20 परसेंट के रिटर्न परफॉर्म किए हैं। वहीं ग्रेटर देन 20 परसेंट रिटर्न इस mutual fund ने 17.96 परसेंट दिए हैं, यानी काफ़ी टाइम ऐसा भी आया है जब 20 परसेंट से ज़्यादा रिटर्न इस mutual fund ने जनरेट करके दिए हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं कि इस mutual fund का इक्विटी स्मॉल कैप के साथ कैसा कंपेयर रहा। तो फ्रेंड्स ये लाइन है माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट की, ये जीरो परसेंट की एंड ये ट्वेंटी फाइव परसेंट की। तो फ्रेंड्स ये कुछ टाइम ही ऐसा आया है जब इस mutual fund ने जीरो परसेंट के लमसम रिटर्न दिए हैं। यहाँ पे कुछ कुछ बार ही ऐसा आया है या नेगेटिव रिटर्न्स रहे हैं। बाकी इसके रिटर्न्स, ये जो येलो कलर की लाइन है इसको देखिए आप, ये हमेशा ऊपर ही रही है, हमेशा इसने जीरो परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं। ये काफ़ी कम बार, ये कुछ टाइम था ऐसा जब यहाँ पे जीरो परसेंट या नेगेटिव रिटर्न रहे हैं। अप्रैल थ्री टू थाउजेंड सेवनटीन वाला जिसमें इसने नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। वहीं इक्विटी स्मॉल कैप के एवरेज रिटर्न्स तो माइनस में थर्टीन पॉइंट जीरो एट परसेंट थे, इसके तो minus zero point zero one percent ही थे। तो फ्रेंड्स काफ़ी mutual funds ऐसे होते हैं जो अच्छे टाइम में तो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन बुरे टाइम में बहुत ज़्यादा फेल हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न्स उनके आते हैं, तो वो अच्छे mutual fund नहीं माने जाते हैं। अच्छे mutual fund वो होते हैं जो बुरे टाइम में भी अपने को संभाल के रखे, बुरे टाइम में कैसे अपने रिटर्न्स को बचाए, कैसे पॉजिटिव रिटर्न्स परफॉर्म करे, वो mutual fund अच्छे माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स ओवरऑल जो हमने इस mutual fund के बारे में एनालिसिस किया है उसके अकॉर्डिंग ये mutual fund काफ़ी अच्छा mutual fund है। फ्रेंड्स ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, इसको आप प्रमोशन ना समझे, ये मेरी पर्सनल राय है। और आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और Axis small cap mutual fund के बारे में कुछ अच्छे से समझ में आया होगा कि ये किस टाइप का mutual fund है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं किसी और अच्छे धमाकेदार इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जय हिंद।